Hello friends, welcome to gharelu aushdhi. Gharelu aushdhi में आपका बहुत बहुत स्वागत है। लाइफ में नेचुरल रहें और हेल्दी रहें। दोस्तों, अगर आपके पास हेल्थ है अच्छी तो आपके पास सब कुछ है। अगर आपके पास अच्छी हेल्थ नहीं है तो मान के चलिए कुछ भी नहीं है। दोस्तों, हेल्थ को लेके हम लोग पता नहीं क्या क्या करते हैं। दोस्तों, आज आपके सामने मैं उसी के बारे में कुछ जिक्र कर रहा हूँ। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर सकते हैं ताकि जो भी वीडियोस मैं आपको यहाँ पे डालता हूँ आपको आसानी से मिल सके। आइए आगे बढ़ते हैं दोस्तों, आपको बताते हैं किसके बारे में मैं क्या बेनिफिट्स बताने जा रहा हूँ। यहाँ आपको स्क्रीन पे दिख चुका होगा कि जो देसी गुड़ होती है उसको खाने के क्या फ़ायदे होंगे और क्या व्यापक परिवर्तन आपके जीवन में वो ला सकता है, उसी सब बिंदुओं पे मैं आपसे विचार कर रहा हूँ। दोस्तों, आमतौर पे गुड़ तो हम सभी खाते ही हैं, लेकिन उसका कई लोग इतने मॉडर्न हो गए हैं उसका सेवन छोड़ के चीनी का सेवन बिल्कुल बढ़ा चुके हैं। दोस्तों, गुड़ और चीनी में तो आसमान ज़मीन का स्वास्थ्य को लेके अंतर है ही, लेकिन अगर बात करें स्वाद में तो स्वाद भी इसका बहुत अच्छा होता है। अगर दो प्रकार से बातें रखें कि गुड़ और चीनी में अच्छा कौन है, तो आंख बंद कर कर सभी बोल सकते हैं कि गुड़ अच्छा चीज़ है। गुड़ अच्छा चीज़ क्यों है, उसी के बारे में ही यहाँ पर बात करूँगा। दोस्तों, इसके क्या बेनिफिट्स हैं, गुड़ क्यों खाना चाहिए, गुड़ के क्या व्यापक लाभ हैं आपके जीवन में, क्या कर सकता है गुड़, क्या बदल सकता है आपको, उसी के बारे में इस वीडियो में मैं यहाँ पे बताने जा रहा हूँ। सबसे पहले मैं आपको बता दूँ, स्क्रीन पे गुड़ कई प्रकार के होते हैं। एक प्रॉपर लाल होते हैं, पीले होते हैं, एक काले टाइप्स के भी होते हैं। तो आपको गुड़ हर प्रकार में अलग-अलग क्वांटिटी में उसके जो भी मिनरल्स होते हैं, जो मैं यहाँ पे आपको दिखाने वाला हूँ, उसी वीडियो में आपको मिलेंगे। सबसे पहले बात करी जाती है आयरन की, जो इसमें प्रचुर मात्रा में गुड़ होता है। दूसरी बात करी जाती है कि यह मेटाबॉलिक एक्टिविटी को काफ़ी सही रखता है। आपके मेटाबॉलिक एक्टिविटी को अगर सही रखेगा ये, तो जाहिर सी बात है आपकी बॉडी की जो फंक्शनिंग होगी, सोचने, समझने, काम करने और एनर्जी को सारी चीज़ों में बहुत अच्छे से आप कर सकेंगे। आगे बढ़ते हैं, इसमें जो मिनरल्स होते हैं वो काफ़ी आपके बॉडी में लाभदायक होते हैं, तो इसका इस्तेमाल बिल्कुल करना चाहिए। डाइजेस्टिव सिस्टम, जी हाँ, अगर आप इसका सेवन करते हैं, सुबह उठ के 20 से 40 ग्राम तक गुड़ का सेवन कर रहे हैं, तो आपके डाइजेस्टिव सिस्टम को प्रॉपर अच्छे तरीके से रेगुलेट और कंट्रोल करता है। आपको किसी भी प्रकार का डाइजेस्टिव सिस्टम में प्रॉब्लम आने नहीं देगा। ये गुड़ की विशेष महत्व होती है।
दोस्तों, अगर एनर्जी की बात करी जाए तो एनर्जी भी इसमें कम नहीं होती है। एनर्जी के मामले में आप इसका रस, आप इसका जूस गुड़ का पानी में बना के सेवन कर सकते हैं, वो आपको बहुत अच्छा एनर्जी प्रदान करता है। इंस्टेंट एनर्जी भी इसको बोल सकते हैं। यह किसी ग्लूकोज से कम नहीं है। ग्लूकोज की बात करी जाए और इसकी बात करी जाए तो दोनों में मैं एक चीज़ बता सकता हूँ कि यह आपके लिए सबसे सर्वोत्तम हो सकता है। आइए आगे बढ़ते हैं और बताते हैं। इसमें वाटर रिटेंशन कैपेसिटी होती है, इसके अंदर पानी की मात्राएं अधिक होती हैं, इसलिए इसको अवश्य लेना चाहिए। दोस्तों, आगे बढ़ते हैं और बताते हैं और भी क्या इसमें अच्छे अच्छे चीज़ें हैं जो आपको मैं इसमें बता सकता हूँ। जी हाँ, ब्लड ब्लड की क्या खासियत है गुड़ से, इसको जान के आप चकित तो हो जाएंगे, लेकिन बता मैं बहुत सही चीज़ रहा हूँ। दोस्तों, आमतौर पे गुड़ आपके ब्लड को प्यूरीफाई भी करता है, आपके ब्लड को प्यूरीफाई करता है। जितने भी कार्बन डाइऑक्साइड जो आपके ब्लड में इंडल्ज हो गए हैं, घुल गए हैं, मिल गए हैं, उसको प्यूरीफाई करता है और उनको शुद्ध भी करने का कोशिश करता है। तो ये बहुत हद तक आपके शरीर की जो एनर्जी मेटाबॉलिक है उसको मेंटेन और रेगुलेट कंट्रोल करता है। वेट गेन, अगर कोई भी व्यक्ति अंडर वेट हो, उसका वेट नीचे मतलब एक सामान्य वेट से कम हो, तो वो उसका सेवन कर सकते हैं। वो वेट गेन में भी काफ़ी मदद करता है। दोस्तों, सुबह उठ के खाली पेट अगर गुड़ का कोई सेवन करे, मुश्किल से दो महीना या ढाई महीना करके देखे, तो मैं कह देता हूँ वह व्यक्ति बिल्कुल भी इससे, इस रिजल्ट से वो खुश होगा और उसको जो रिजल्ट्स आएंगे वो बिल्कुल अच्छे रिजल्ट्स आएंगे। तो वेट गेन का भी ये काम करता है और काफ़ी हद तक अच्छा है हर प्रकार से, जो मैं बताते चल रहा हूँ। आगे बताता हूँ। नर्वस, जी हाँ, यह आपके नर्वस सिस्टम को सही रखता है, यानी न्यूरॉन, न्यूरोटिक प्रॉब्लम, जो भी न्यूरो प्रॉब्लम होती है उनको भी कई प्रकार से कंट्रोल करता है। तो ये सब इसके अंदर क्वालिटी है। अगला चीज़ें जो मैं बताने जा रहा हूँ वो छोटा नहीं है लेकिन बहुत अच्छी चीज़ें हैं, वो है कैल्शियम। जी हाँ, इसमें कैल्शियम की भी मात्रा इतनी अधिक होती है। दोस्तों, इसमें क्या-क्या होता है, और भी चीज़ें, बहुत सारे मिनरल्स होते हैं, बहुत सारी चीज़ें होती हैं, लेकिन मैं अब इस पाँच मिनट के वीडियो में तो सारी चीज़ें मेंशन कर नहीं सकता। लेकिन अगर आपको अच्छा लगा हो तो इसका सेवन अवश्य करें, क्योंकि इसके बेनिफिट्स आपको स्क्रीन पे मैं बता चुका हूँ। काफ़ी अच्छे बेनिफिट्स इसके होते हैं, आप इसका सेवन अवश्य करें। कैल्शियम और आयरन और ये सब सिस्टम, इन जितने भी चीज़ों का मैंने वर्णन कर रखा है यहाँ पे, ये तो मिलते ही हैं इसके अंदर, और ये आपके प्रॉपर बॉडी के लिए बहुत ही उपयोगी होता है। इसलिए चीनी कम कर कर इसका सेवन अधिक करें और इसके सेवन की मात्रा को सुबह अगर आप बढ़ाते हैं तो आपके शरीर में व्यापक परिवर्तन आपको दिखेगा। दोस्तों, स्क्रीन पर देख सकते हैं यह गुड़ कुछ इस प्रकार से होते हैं। यह आमतौर पे आपको कई रूपों में देखने को मिल जाते हैं दोस्तों। तो इसका जो प्रकार है, कई प्रकार के मतलब सांचे में इसको बनाया जाता है। तो गुड़ काफ़ी मशक्क़त से बनाया जाता है, जो भी गांव में रहते होंगे वो लोग जानते हैं। तो इसका सेवन अवश्य करें, यह बहुत ही लाभदायक है दोस्तों। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो आप मेरे चैनल को लाइक कर सकते हैं, सब्सक्राइब कर सकते हैं और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें, ताकि जो भी यह फ़ायदा है अपने दोस्तों तक, परिवारों तक इसको अवश्य बताएं, उनको भी इसका लाभ हो। Friends, thank you for watching gharelu aushdhi.